नमस्कार, आप सभी का स्वागत है भाग्यम में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, शुरुआत करते हैं आज के सुंदर दिन की ईश्वर के स्मरण और पंचांग के ज्ञान से, क्योंकि पंचांग का ज्ञान जहां आपके लौकिक कार्यों की सिद्धि की चाबी है, वहीं ईश्वर का स्मरण आपकी आत्मिक उन्नति का आधार है। पंचांग के अनुसार आज दिनांक है 23 जून सन 2024, विक्रम संवत 2081 चल रहा है। आषाढ़ मास है, कृष्ण पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि आज की द्वितीया है और आज का वार है रविवार। आज राजयोग है, त्रिपुष्कर योग है और सर्वार्थ सिद्धि योग है। ये तीनों योग आज के इस दिन को बहुत विशेष बना रहे हैं, तो आज के दिन का सदुपयोग कीजिएगा। आज पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र है शाम पाँच बज के चार मिनट तक, उसके बाद में उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रहेगा। योग ब्रह्म है दोपहर बाद दो बज के पच्चीस मिनट तक, फिर इंद्र योग है। तो पूजा पाठ के कार्यों के लिए, सरकारी कार्यों के लिए बहुत सुंदर दिन है। और करण तैतिल है दोपहर बाद चार बज के चौबीस मिनट तक, आगे गरकरण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पाँच बज के चौंतीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के चौबीस मिनट का है। आज का राहु काल चार बज के तीस मिनट से छह बजे दोपहर से शाम के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा। इसमें कोई लंबी यात्रा नहीं करते हैं और किसी शुभ कार्य की शुरुआत नहीं करनी चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दिन में बारह बज के एक मिनट से बारह बज के छप्पन मिनट के बीच है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त रहेंगे, बहुत ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है शाम पाँच बज के तैंतीस मिनट और शाम छह बज के अट्ठाईस मिनट। आज का दिशा शूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहली कोशिश तो यही कि पश्चिम दिशा की यात्रा को आप टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य रूप से आप पश्चिम दिशा की यात्रा कर रहे हैं, तो छोटा सा परिहार कीजिए। परिहार इस प्रकार होगा कि थोड़ा सा घी दलिया या पान खाकर पश्चिम की ओर मुख कीजिए और पांच कदम पीछे चलिए, और इस दौरान अपने हृदय में अपने इष्ट का ध्यान करें, उनसे प्रार्थना करें और फिर इस दिशा की यात्रा करें। यात्रा बहुत सुंदर रहेगी, कार्य सिद्ध होंगे, दिशाशूल आपको परेशान नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह आठ से बारह बजे के बीच, फिर दोपहर बाद दो बज के पंद्रह मिनट से तीन बज के पचास मिनट के बीच और फिर शाम सात बज के तीस मिनट से रात्रि नौ बजे तक। तो तीनों कालखंड बहुत शुभ है, इनका पूरा पूरा सदुपयोग कीजिएगा। आज की चंद्र राशि दर्शकों धनु है, रात्रि दस बज के अड़तालीस मिनट तक आगे चंद्रमा मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले भाग्य से पाएंगे पूरा पूरा सपोर्ट और जो सगे संबंधी हैं, मित्र बंधु हैं, उनका भी बहुत अच्छे से मिलेगा आपको सहयोग। वृष राशि वाले सेहत पे हो जाएं सजग, क्योंकि बीमार होने का समय है ये। और मिथुन राशि वालों को वैवाहिक समस्याओं में राहत आएगी, छोटी मोटी समस्याएं चल रही है, आप बाहर निकलेंगे उससे। कर्क राशि वाले किसी विवाद से आज दूर रहें। सिंह राशि वालों के लिए है बहुत अच्छा दिन, इसका सदुपयोग करें। कन्या राशि वाले घर में बनाएं शांति। और तुला राशि वाले पराक्रम को बढ़ता हुआ देखेंगे। वृश्चिक राशि वाले धन लाभ की स्थिति में है। वहीं धनु राशि वाले निर्णय लेने में आज करेंगे थोड़ा सा विलंब।
और मकर राशि वालों को लंबी यात्रा परेशान कर सकती है। कुंभ राशि वाले किसी आर्थिक लाभ की आशा कर सकते हैं आज और मीन राशि वालों को नौकरी की चिंता दूर हो जाएगी। कहीं ना कहीं से अच्छे आपको एक सूचना मिलेगी आपको करियर को लेके। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत कर हमारे चरित्र और हमारे व्यक्तित्व को उन्नत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर ले आते हैं और जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, जन्म पत्रिका आपके जीवन का मैप हुआ करती है, जिससे आपकी पूरी यात्रा का एक विवरण प्राप्त होता है। इसे आप मार्कशीट भी कह सकते हैं, जो पिछले जन्म के कर्मों से प्राप्त होती है। इसे बही खाता भी कह सकते हैं, जिसमें आपके बकाया और मिलने वाले धन आदि सुखों का विवरण है। इसे शास्त्र में कुछ यूं कहा गया है, बहुत ध्यान से समझिएगा कि स्वकर्म भोक्तुम जायन्ते प्रात्रेणेव ही जंतवे क्षीणे कर्मणि चान्यत्र पुनर्गच्छन्ति देहिने। यानी मनुष्य का जन्म उसके पिछले जन्मों के कर्मों से आविर्भूत होने के लिए होता है। कर्मों के क्षय या शून्य होने तक ये क्रम लगातार चलता रहता है और कर्मों के क्षय होने से ही मोक्ष की प्राप्ति होती है। यदि जन्म पत्रिका को मनुष्य के संचित और प्रारब्ध कर्मों की बही कहेंगे तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। इसलिए ग्रहों को भाग्य का निर्माता या भाग्य का नियंता ना माने। ऐसा नहीं कि शनि ने ये कर दिया, बृहस्पति ने ये कर दिया, कुछ भी नहीं करते हैं ग्रह। ग्रह सिर्फ बताते हैं कि पूर्व में आपके किए गए कर्मों का ये फल रहेगा। तो आप कर्म सुधारिए, ईश्वर को समर्पित करते जाइए ताकि ये बही खाते बंद हो और आवागमन के चक्र से मुक्ति मिले। तो ये थी आज की ज्ञान चर्चा। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जिनकी सहायता से हमें ईश्वरीय प्रेरणा और शक्ति स्रोत प्राप्त होता है और हम हमारे संकटों का नाश करते हुए सफलता की ओर अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आप सभी आज सुबह भगवान शिव जी पर गेहूं और गुड़ अर्पित करें और फिर उसे निर्धन लोगों में बांट दें। साथ ही आज के दिन किए गए 27 सूर्य सहस्त्र नाम के पाठ आने वाले वर्ष को बहुत सुंदर बना देंगे, इसमें कोई भी संदेह नहीं। तो दो छोटे छोटे उपाय कीजिए और आने वाला पूरा वर्ष बहुत सुंदर होगा। ऐसे दर्शकों, जिन लोगों को अपने जीवन में यश प्राप्त करना है, प्रसिद्धि की बहुत विशेष चाह है, या ऐसे लोग जिन्हें उनके कामों का क्रेडिट नहीं मिलता है, बहुत से लोगों को ये शिकायत रहती है कि मैं कुछ भी कर लूँ मुझे उसका यश नहीं मिला करता है, या फिर ऐसे बच्चे जो सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, छात्र छात्राएं यदि जीवन को पूरी तरीके से सकारात्मक और सफल राह पर मोड़ना चाहते हैं तो आज से भगवान सूर्य का विशेष पूजन आरंभ कर दें। त्रिपुष्कर योग और राजयोग से निर्मित ये दिन बहुत ही सुंदर है इसके लिए। एक तो नित्य सूर्य नमस्कार करना शुरू करें, सूर्य भेदी प्राणायाम और नाड़ी शोधन प्राणायाम करें और सूर्य भगवान को गुड़, लाल पुष्प, कुमकुम मिले हुए जल से अर्घ देना शुरू करें। फिर नित्य मात्र 35 मिनट इस अति विशिष्ट मंत्र का उगते हुए सूर्य के समक्ष मन लगाकर बीच बीच में सूर्यदेव को देखते हुए प्रणाम करते हुए जप करें। बहुत जल्दी यश पताका आपकी फहराने लगेगी और जो छात्र छात्राएं सरकारी सेवा का प्रयास कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, उनको भी सफलता के आसार बनने लगेंगे। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। तीर्थ क्रियावान सुनयो विभक्तो भक्त वत्सलय, कीर्ति कीर्ति करो नित्य कुंडली कवची रथी, फिर से समझिए, तीर्थ क्रियावान सुनयो विभक्तो भक्त वत्सल है, कीर्ति ही कीर्ति करो नित्य है, कुंडली कवची रथी। तो श्लोक को, इस मंत्र को पूरे मन से 35 मिनट कीजिए, बहुत ही बहुत बड़ा चमत्कार आपके जीवन में घटित होने लगेगा। ऐसे दर्शकों, जिन लोगों को बहुत ज़्यादा भय लगता हो या जिन लोगों पर कोई मार्केश की दशा चल रही हो जन्म पत्रिका में, या फिर कोई बहुत ज़्यादा विपरीत ग्रह पीड़ा आपके साथ चल रही हो या मुकदमे चल रहे हो जिसमें दंड पाने के किसी भी प्रकार का अर्थ दंड हो या कोई जेल जैसे योग हो, ऐसे योग बन रहे हो, तो ऐसी स्थिति में बहुत अच्छा रहेगा कि आप भगवान श्री राम की शरण में जाइए। और इसके लिए करना यह है कि नित्य गुरु गणेश वंदना करें, पंचोपचार से पूजन करें और फिर भगवान श्री राम का पंचोपचार से पूजन करें गणेश जी के पूजन के बाद। फिर अपनी समस्या उन्हें भाव से कहें, समर्पण से कहें और फिर इस अति विशिष्ट मंत्र का 30 मिनट जाप बिना गिने मन ही मन बिना माला लिए समर्पण से करें। बहुत ही शीघ्रता से आपके भय का अंत होगा, आपके अकाल मृत्यु के अगर योग भी चल रहे हैं वो टल जाएंगे, मार्केश की दशा चल रही है टल जाएगी, कोई केस मुकदमा चल रहा है वो भी टल जाएगा। मंत्र जो जाप करना है, मंत्र का अर्थ अपने हृदय में आत्मसात करते हुए और भगवान राम के विराट व्यक्तित्व का ध्यान करते हुए आपको इस मंत्र जाप को करना है। ओम शरण त्रांत तत्पराय नमः ओम, ओम शरण त्रांत तत्पराय नमः ओम। इस मंत्र का मन से जप कीजिए, फिर देखिए चमत्कार। ऐसे ही दर्शकों, आर्थिक समस्याओं से मुक्ति के लिए और बेरोजगारी की समस्या से निजात पाने के लिए आज के इस अति विशिष्ट दिन से आप भगवान सूर्य की एक बहुत ही सुंदर आराधना कर सकते हैं। इसके लिए भगवान सूर्य को गुड़, कुमकुम, लाल पुष्प और केसर मिले हुए जल से अर्घ दीजिए। एक सूर्य यंत्र रखिए अपने सामने लाल वस्त्र पर, गेहूं की ढेरी पर, और पंचोपचार से उनका भी पूजन कीजिए। अपनी समस्या कहिए, अपनी मनोकामना कहिए, आर्थिक सफलता और नौकरी व्यापार का आशीर्वाद मांगिए। फिर बहुत ही विशिष्ट मंत्र का सिर्फ 15 मिनट मन लगाकर जाप करना शुरू कर दीजिए नित्य। मंत्र है ओम ह्रीं घृणी सूर्य आदित्य श्रीम, ओम ह्रीं घृणी सूर्य आदित्य श्रीम। दर्शकों, 3-4 महीने बीतेंगे, आप अपने भीतर एक बहुत ही विशिष्ट ऊर्जा, एक ईश्वरीय शक्ति, भगवान सूर्य का आशीर्वाद अपने अंदर आप महसूस करने लगेंगे। आर्थिक स्थिति बहुत मजबूत होगी, करियर बहुत जल्दी सुंदर होता जाएगा। तो ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं, आपकी मनोकामनाएं पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक मीनू जी की। 26 जुलाई सन 2000 का इनका जन्म है, रात्रि ग्यारह बज के तीस मिनट, अजमेर। प्रश्न है, हेल्थ इश्यूज बहुत रहते हैं, उपाय बताइए। देखिए मीनू जी, आपका मेष लग्न है और वृष राशि है। लग्नेश मंगल आपका नीच राशि में है और अष्टम यानी कि आयु भाव पर शनि की सीधी दृष्टि आपके रोगों की संख्या बढ़ा देती है। ऐसी स्थिति में आप मंगल की जप करवाइए, गले में एक मूंगा पहन लीजिए। साथ ही शनि शांति के संकल्प के साथ 5 शिव चालीसा नित्य पढ़ने की आदत बनाइए, बहुत जल्दी आपको आराम आने लगेगा। आज की दूसरी पत्रिका ये हमारे दर्शक पवन जी की 17 अगस्त उन्नीस सौ तिरासी का जन्म है, सुबह आठ बज के अड़तीस मिनट, अजमेर। आमदनी नहीं है, उपाय बताइए, इनका प्रश्न है।
देखिए पवन जी, आपका कन्या लग्न है, वृश्चिक राशि है, लग्नेश द्वादश भाव में है और आय भाव में नीच का मंगल है। आय का स्वामी भी नीच राशि में होने से आपकी आय की स्थिति खराब है। हालांकि संपत्ति आपकी अच्छी दिख रही है, यानी अचल संपत्ति अच्छी है। तो एक तो आप जन्म स्थान से बहुत दूर जाकर बसिए, दूसरा शुक्र के जप करवाकर एक बढ़िया सा फायर ओपल पहन लीजिए। बहुत ही जल्दी निश्चित रूप से आपको आराम आने लगेगा और बहुत अच्छे से आप अपनी आर्थिक स्थिति ठीक कर लेंगे। आज की तीसरी पत्रिका ये हमारे दर्शक पंकज जी की, तीस नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे का इनका जन्म है, रात्रि नौ बज के एक मिनट, नागौर। मानसिक अवसाद का उपाय बताइए, इनका प्रश्न है। देखिए पंकज जी, कर्क लग्न है, तुला राशि है, लग्नेश चंद्रमा राहु से ग्रस्त है, वो भी चौथे भाव में, भाग्येश गुरु भी अस्त है। ये दोनों बहुत बड़े कारण है आपके अवसाद के। आप प्रेशर सिचुएशन झेल नहीं पाते हैं और भाग्य आपको अच्छे विकल्प भी नहीं देता है। तो आप चंद्र राहु ग्रहण दोष की शांति करवाइए, चंद्र और गुरु के जप करवाइए, एक मोती और एक पुखराज आप पहन लीजिए, समस्याओं में निश्चित रूप से आराम आने लगेगा। तो ये था आज का पंचांग, उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूँ कि आप बताए हुए उपायों को बहुत ही सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा से करेंगे और इसका पूरा पूरा लाभ उठाएंगे। और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे, अपने जीवन को शिवमय, सत्यमय और आनंदमय बनाएंगे। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।